नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Vedant Learning Point पे। आज हम एटग्रेड_अभ्यास_पुस्तिका कक्षा सात की अंग्रेजी का lesson number third The Wise Man second solve करने वाले हैं। पिछले वीडियो में हमने दो लेसन सॉल्व किए हैं, उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ ही साथ क्लास सेवन english की प्लेलिस्ट बनी है, प्लेलिस्ट में जाके आप लेसन को देख सकते हैं और समझ सकते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए आपके पास जो english रीडर की बुक दी गई है उसमें से लेसन नंबर थर्ड अच्छे से रीड कर लीजिएगा, उसके बाद इसको हल करने बैठिएगा, आप अच्छे से समझ पाएंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले और सबसे सरल आंसर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है इसमें। पिछली बार जो बुक्स आपकी थी उसमें एक बुक में थ्री सब्जेक्ट दिए हुए थे। इस बार 2023 में जो अभी बुक आई हैं न्यू, उनमें सिंगल सब्जेक्ट हैं, एक बुक में एक ही सब्जेक्ट का दिया हुआ है। तो जो आपकी नई बुक्स आई हैं उसके अकॉर्डिंग ये सारा है, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। अच्छे से इसको देखिए, समझिए। पहला क्वेश्चन रहेगा, how many ठग were there in the story. कहानी में कितने ठगों को दिखाया गया है? तो टू ठग थे, दो ठग थे, ठग यानी चोर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि Bhola exchange the donkey for, गधे को भोला ने किससे बदला? तो गधे को जो बदला गया वो सीप यानी भेड़ से बदला गया। यहाँ पर सी ऑप्शन पे राइट टिक कर देंगे, साथ ही साथ आसीप यहाँ पर नोट कर देंगे। अगला क्वेश्चन रहेगा आपका शॉर्ट आंसर में, इसका जो आंसर है आपको एक या दो शब्दों में देना है। Who said, किसने कहा, if she sees the mango she will be angry with you, यदि वह आम देखेगी तो वह तुमसे नाराज हो जाएगी। The second ठग, ऐसा भोला से दूसरे चोर ने कहा। What is the name of Bhola's wife, Bhola की पत्नी का क्या नाम था? तो भोला की पत्नी का जो नाम है वो शांति है। यहाँ पर आप शांति मेंशन कर दीजिएगा इस तरीके से। The next question is write one word for the given phrases. ये जो फ्रेजेस हैं इनको आपको एक शब्द में लिखना है। Having a very pleasant taste और स्मेल, ऐसी वस्तु जिसकी सुगंध बहुत ही अच्छी हो और उसका स्वाद बहुत ही अच्छा हो, उसको एक शब्द में क्या कहा जाएगा? डिलीशियस, यानी कि लाजवाब या शानदार। To try to make somebody believe something that is not true, किसी को ऐसा विश्वास दिलाना कोई भी बात गलत हो, सही ना हो, और दूसरे को भरोसा दिलाना कि ये सही है, इसको क्या कहते हैं? डिसीव, इसको धोखा कहा जाता है कि उसने मुझे धोखा दिया।
कोई हमसे कहे कि उस आदमी ने आपको बुरा भला कहा है, तो जब तक आप खुद अपने कानों से ना सुन लें, बिलीव ना करें, क्योंकि आजकल के लोग चुगलखोर होते हैं, एक दूसरे की बुराई बहुत ही ज़्यादा किया करते हैं। तो ये सावधान रहें, हमेशा आपको इस बात से सावधान रहना है कि हमारा दोस्त कौन है और हमारा दुश्मन कौन है। Next question is 6, make two words with the help of prefix dis. आपको किसी भी दो शब्दों में डिस जोड़ करके नए शब्द का निर्माण करना है। ऑर्डर में डिस जोड़ेंगे तो डिसऑर्डर हो जाएगा और चार्ज में डिस जोड़ेंगे तो डिस्चार्ज हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद next question is 7, who was watching Bhola in the market. बाजार में भोला को कौन देख रहा था? Two thugs were watching Bhola in the market. दो चोर भोला को बाजार में देख रहे थे। Next question is 8, what did Bhola buy after selling the hen. मुर्गी को बेच करके भोला ने क्या खरीदा? Bhola bought the basket full of mangoes after selling the hen. मुर्गी को बेचकर उसने आम की भरी हुई एक टोकरी खरीदी या आम से भरी हुई एक टोकरी खरीदी। Next question is 9, what types of chutney was made for Bhola's clever friends thugs. Bhola के चालाक दोस्तों के लिए किस प्रकार की चटनी बनाई गई? Sour chutney was made for Bhola's clever friend. Bhola के चालाक मित्रों के लिए खट्टी चटनी बनाई गई। Next question is 10, will you sell these mangoes. Change into affirmative sentence. क्या आप इन आमों को बेचोगे? इसको अफर्मेटिव यानी कि सकारात्मक सेंटेंस में चेंज करना है। ये इंटेरोगेटिव लिखा हुआ है, इसमें प्रश्न पूछा जा रहा है, इसको सकारात्मक बनाना है। You will sell these mangoes. ये जो हेल्पिंग वर्ब है इसको हम सब्जेक्ट के बाद यहाँ पर लिख देंगे, ये हमारा अफर्मेटिव बन जाएगा। यू, यू ये सब्जेक्ट है, हमने यू लिख दिया, इसके बाद इस विल को यहाँ पे लिख दिया विल, और बाकी का जो भी है सेल दीज मैंगोज इस तरीके से लिख देंगे और यहाँ पर फुल स्टॉप लगा देंगे। जो इंटेरोगेटिव सेंटेंस होते हैं उनके अंत में क्वेश्चन मार्क होता है और जो अफर्मेटिव सेंटेंस होते हैं उनके अंत में फुल स्टॉप होता है।
इसके बाद है इसके long answer. Why did two thug make a plan to deceive Bhola? दो चोरों ने भोला को धोखा देने का प्लान क्यों बनाया या योजना बनाई? Two thugs were watching Bhola in the market exchanging his things. दो चोर भोला को बाजार में अपनी वस्तुओं को बदलते हुए देख रहे थे। So they made a plan to deceive Bhola. इसीलिए उन्होंने भोला को धोखा देने के लिए एक योजना बनाई। चूंकि क्या था कि भोला बहुत ज्यादा वाइज था, उसको कोई धोखा नहीं दे सकता था। What did Shanti do with those mangoes? उन आमों से शांति ने क्या किया? Shanti made two types of chutney, first sweet for themselves and sour chutney for Bhola's friends. Shanti ने दो तरह की चटनी बनाई, पहली मीठी वो भोला के लिए और अपने लिए बनाई थी, और खट्टी चटनी भोला के मित्रों के लिए उसने बनाई थी। भोला ने उससे कहा था कि मीठी चटनी हम दोनों के लिए बना लो और खट्टी चटनी जो हमारे दोस्त हैं बाहर उनके लिए बनाओ। इसके साथ ही आपका ये लेसन पूरा हुआ। मिलते हैं अगले लेसन में, जो कि है lesson number 4, Anita feeds Appu. देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।